नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से the khabardar news में। तो वक्त हो चला है अब तक की बड़ी खबरों का, तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट अंदाज में। WWE के महानतम रेसलर्स में से एक JohnCena ने अपने करियर को अलविदा कहने का निर्णय ले लिया है। शनिवार को हुए मनी इन the bank 2024 event में आकर जॉन ने यह घोषणा की है। उन्होंने 27 जून 2002 में अपना डेब्यू किया था और अब 22 साल WWE को अपनी सेवाएं देने के बाद उन्होंने अपने करियर को विराम देने का फैसला लिया है। Uttarakhand के गढ़वाल क्षेत्र में 7 और 8 जुलाई को हुई भारी बारिश के कारण CharDhamYatra अस्थायी रूप से रोक दी गई है। इस मामले में गढ़वाल के आयुक्त विनय शंकर पांडे ने कहा कि तीर्थयात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यात्रा को स्थगित करने का निर्णय लिया गया है। Rajasthan में BJP के 70 साल की उम्र पार कर चुके कई नेताओं को लेकर चर्चा तेज है कि क्या उन्हें संगठन या सरकार में एडजस्ट किया जाएगा या कोई और जिम्मेदारी दी जाएगा। ऐसे में जहां संगठन में बड़े बदलाव की सुगबुगाहट है। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने आज यानी कि 7 जुलाई को अपना 43वां जन्मदिन मनाया। महेंद्र सिंह धोनी ने लोगों के दिलों पर राज करते हैं। उनके फैन फॉलोइंग इतनी है कि उनके जन्मदिन पर उन्हें शुभकामनाएं एवं बधाई देने के लिए लोगों की लाइन लगी रहती है। माही के नाम से मशहूर धोनी ने अपना जन्मदिन बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान के साथ मनाया। इस दौरान उनकी पत्नी साक्षी धोनी भी मौजूद रही। देश के कोने कोने में जगन्नाथ रथ यात्रा की धूम मच चुकी है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल आषाढ़ शुक्ला की द्वितीया को जगन्नाथ रथ यात्रा निकाली जाती है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी जगन्नाथ रथ यात्रा मनाया जा रहा है। कहते हैं कि रथ यात्रा के दर्शन मात्र से ही लोगों को हजार यज्ञों का पुण्य मिल जाता है। बाबा धाम देवघर में आज सुबह 6 बजे दर्दनाक हादसा हो गया। इस हादसे में से एक 3 मंजिला इमारत आ गई। बता दें, इमारत बमझा पथ में स्थित है। घटना की सूचना मिलते ही जिला प्रशासन मौके पर पहुंची और NDRF के साथ अन्य बचाव टीमों को राहत एवं बचाव कार्य के लिए तैनात किया। BJP नेता NupurSharma ने राहुल गांधी के हिंदू वाले बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने सदन में बिना किसी का नाम लिए राहुल गांधी पर निशाना साधा है। NupurSharma गाजियाबाद के वैशाली में स्थित रामप्रस्था ग्रीन में शुक्रवार को भागवत कथा में सम्मिलित हुई और राहुल गांधी के बयान पर तंज कसा। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी SGPC ने लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की ओर से संसद में की गई हालिया टिप्पणी पर कड़ा संज्ञान लिया और उन पर अभय मुद्रा को गुरु नानक देव की विचारधारा से जोड़ने का आरोप लगाया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सेना और अर्धसैनिक बलों के जवानों को उनके साहस और वीरता के लिए सम्मानित किया। इस दौरान द्रौपदी मुर्मू ने कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र देकर जवानों को सम्मानित किया। बता दें कि उन्होंने सेना और अर्धसैनिक बलों के 10 जवानों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया है।
Ranchi का सपोरम नया सराय गांव बना स्वच्छता की मिसाल। पीएम मोदी ने 2 साल पहले मन की बात में भी इस गांव का जिक्र किया है। उन्होंने बताया कि इस गांव के बारे में जानकर बहुत अच्छा लगा कि आप लोग सफाई के प्रति इतना जागरूक हो रहे हैं। अनंत अंबानी अरबपति उद्योगपति मुकेश अंबानी के सबसे छोटे बेटे हैं। वहीं Radhika Merchant Encore health care के सीईओ वीरेन मर्चेंट और उद्यमी शैला मर्चेंट की बेटी हैं। दो प्रमुख उद्योगपति परिवारों का मिलन 12 जुलाई को बेसब्री से इंतजार कर रहा है। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी में बिहार के दो दिग्गज नेताओं को निमंत्रण दिया गया है। तृणमूल कांग्रेस की सांसद MahuaMoitra के खिलाफ अभद्र भाषा के इस्तेमाल पर FIR दर्ज की गई है। भारतीय न्याय संहिता की धारा 79 यानी किसी महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाने के तहत यह केस दर्ज किया गया है। प्रभास, दीपिका पादुकोण, कमल हासन और अमिताभ बच्चन जैसे दिग्गजों की फिल्म कल्कि 2898 AD box office पर हर दिन रिकॉर्ड तोड़ रही है, रिकॉर्ड और बना रही है। फिल्म ने इंडिया में 10 दिनों में 465 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई कर ली है। मध्य प्रदेश की मोहन यादव सरकार का सोमवार 8 जुलाई को कैबिनेट विस्तार होगा। माना जा रहा है कि कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए रामनिवास रावत के मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। यह सीएम मोहन यादव के नेतृत्व वाली सरकार का पहला कैबिनेट विस्तार होगा। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले सियासी हलचल तेज होती जा रही है। नेताओं के वार पलटवार का सिलसिला लगातार जारी है। इस बीच शिवसेना के सांसद और दिग्गज नेता संजय राउत ने पीएम मोदी और बीजेपी पर निशाना साधा है। साथ ही उन्होंने दावा किया कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार दिल्ली में ज़्यादा दिन नहीं रहेगी। अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी खबरों से बने रहने के लिए देखते रहें द khabardar news. तब तक के लिए धन्यवाद।